बिहार की राजधानी पटना एक वर फिर अपराद की राजधानी बनती जारी है बीती शाम पटना एरपोर्ट पर तैनात इंडिगो के स्टेशन मैनेजर रुपेश कुमार सिंग की गोली मारकर हत्या कर दी गई बताया जारा की बाइक पर सवार अपरादियों ने रुपेश पर तावर तोर छे राउंड फाइरिंग की और फिर हतियार लहराते हुए फरार हो गया वहें इस मामले की जांच के लिए साइटी का गठन किया गया है इस घटना को लेकर सियम नितीश कुमारेक पर फिर से साथी उन्होंने कहा कि नितीश जी द्वारा अपरादों को छीपाने की चेस्ट और उसे सुईकार नहीं करना ही सबसे बड़ा अपराद और अपराधियों के लिए रामबान है उनसे बिहार नहीं संभल रहा तो अब विलम विस्तिपादे आपको पता दे किस से पहले भी तेजस्वी ने टूइट कर कहा था सत्ता संरक्षित अपराधियों ने पटना एरपोर्ट पर मैनेजर रुपेश कुमार सिंग की गोलिया मार कर हत्या कर दी वह मिलंसार और बददगार सुभाव के धनी थे उनके असामाईक मिरित्यू से बहुत दुखी हूं भगवान उन प्रश्माज की मांग की तो विजेपी के सांसत विवेक ठाकुर ने अपनी ही सरकार पर सवाल उठा है रुपेश सिंग इंडिगो बिहार स्टेशन हेट के जो अभी हत्या हुई है यह एक बहुत ही कंभीर चंता का विशय है जिस व्यक्ति की कोई अपराधिक प्रिष्ट भूमी न हो और उसको दस से पंद्र गूली मारा जाए यह बहुत ही बड़ा प्रश्माचक्षिंग खड़ा करता है बिहार के नवगटेट एंडिये सरकार पर पत्ना पुलिस और बिहार पुलिस के साथ इन्वेस्टिगेशन की जिम्मवारी बहुत गंभीर है उन पर और तीन से पांस तिन के अंदर में पुलिस को एक निशकर्ष पर आना ही पड़ेगा अविलम ताकि अगर केस को भी अगर सुपूर्ट करना पड़े तो इमेजिटली करना पड़ेगा उनको ताकि ऐसा नहीं कि केस इतना घिसा पिटा हो जाए कि निशकर्ष पर कोई संस्था पुर्ण तेस पांस ताकि अपांस।